क्या आपके भी रियलमी के स्मार्टफोन में network नहीं आ रहा है? तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। यदि आपके पास रियलमी का कोई भी स्मार्टफोन है, उसमें network में प्रॉब्लम आ रही है, network नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है। देखो, सबसे पहले आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग में जाना है और वीडियो के लाइक और चैनल को SUBSCRIBE कर देना है। और यहाँ पे आपको सर्च करना है, जैसे कि मैं सर्च करता हूँ उसी हिसाब से रीसेट, रीसेट डालेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आप डालेंगे network सेटिंग, ठीक है, रीसेट network सेटिंग डालेंगे। उसके बाद इस पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आप अपनी network सेटिंग को रीसेट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको मिलेगा रीसेट network सेटिंग का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके अपनी network सेटिंग को सबसे पहले रीसेट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आपको मिलेगा मोबाइल network, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपको जो भी सिम है जिसमें network की प्रॉब्लम आ रही है उस सिम पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको देखना है वो सिम आपकी यहाँ पे चालू है कि नहीं है, अनेबल है कि नहीं है। अनेबल है, अच्छी बात है। उसके बाद यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम पे क्लिक करना है और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे अपनी एपीएन सेटिंग को रिस्टोर कर लेना है, यानी कि रीसेट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बैक जाएंगे, ऑपरेटर का ऑप्शन मिलेगा आपकी इस यहाँ पे ऑटो सेलेक्ट का ऑप्शन यहाँ पे ऑन होगा तो अच्छी बात है, नहीं है तो ऑन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से आप बैक चले आइए, ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पे बैक इस तरीके से आ जाना है। अब यहाँ पे लास्ट में बचता है कि आपको एक काम और करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन होता है एरोप्लेन मोड, उस पर आपको क्लिक करना है और फिर से आपको उस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देखना है आपका network आना स्टार्ट हुआ है कि नहीं हुआ है। हंड्रेड परसेंट ये सॉल्यूशन है। लास्ट में आप अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करके ऑन करेंगे, आपके network की जो प्रॉब्लम है हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगी। तो रियलमी के स्मार्टफोन के अंदर आपके network की प्रॉब्लम आ रही है तो इसी तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। जय हिंद।